नारायन क्यों बोलते हैं? नर अयन, नर मतलब इनसान, आदमी, मनुष्य, यह मनुष्य जिनको पकरने से हम सचे मनुष्य बनके रह सकते हैं, वही है नारायन, नारायन मतलब जिनको पकरके हम मनुष्य बनके रह सकते हैं, यो कि इनसान के खाल में हम कभी-कभी ऐसे गलत कदम कर लेते हैं जो उचित नहीं है मनुष्य रहने के लिए ठाकुर जी बोल रहा है मान एवंग हुश हुश मतलब चेतना मान मतलब मेरा अस्तित मुझे यदि हम पिंच करते हैं तो हमको दुखता है, मच्छा काटता है तो खुजलता है हम साप काटेगा तो हमको जहर फैल जाएगा, डॉक्टर के पास जाना पड़ता है तो ये शरीर को ठीक रखने का इरादा है, अस्तित कायम रखने का इरादा है, अस्तित कायम जो रखते हैं क्योंकि मेरे पास मान है, मेरा अस्तित है ये अस्तित्य को कायम रखने के लिए हम बहुत सारे काम करते हैं जैसा कि मेरा सबसे पहला सोच क्या रहता है जिन्दगी आने के बाद भूख भूख क्योंकि बच्चा जब पैदा होता है जीब से वो जताता है मैं भूगा हूँ वहां मा करकर रोते ही है और मा उसको अपने चाती में समेटके दूद पिलाती है वो है पहला कदम मेरा भूख भूख मीटने के बाद मैं बचे रहूँगा कैसे बचे रहूँगा मा हमको सहलाती है पीदा जी हमको सपोर्ट देते हैं ऐसे करके हम लोग बचते हैं यह है अस्तित्य रक्षा अस्तित्य रक्षा अस्तित्य का पूष्टी मा का दूद से मिलता है फिर थोरा सा बरा होते हैं तो मा पीदा जी हमारे खाने का बंदवस्त करते हैं दिमाग की विकास के लिए बिद्धा की वैवस्ता होती है ऐसा करके हम लोग आगे की और कदम के कदम आगे बढ़ते हैं और एक दिन ऐसा होता है कि मैं अपने जैसा एक स्विष्टी करूं ऐसा इच्छा होता है यह है संगबर्धन जैसा कि मेरे अबस्था बहुत खराब है तो देखते हैं हम एक बार मेरे क्लास टेन वाला परिक्षा जब हुई थी तो हमको जाना पर रहा था चीतरंजन बलके एक नगर है वहां रेल कोलोनी था वहां हमको परिक्षा देना परता था वहां देखते थे आपर ग्रेड जो स्टाफ लोग रहते हैं वहां कोई बच्चा नहीं दिखता था फिर सेकेंड ग्रेड में दोचार उन लोग का संथान बढ़ता है ठाकुट जी से पूछा गया यदि हम लोग को संखा में घटाना है तो क्या करना है तो लॉंग जीबिटी को बढ़ा दो संखा में ऐसे ही घट जाएगो ठीक है तो यह था मूल विशे कि संपोशन, संगरक्षन और संगबर्धन इस बैलेंस में रखते हैं यह अस्तित और हुश मान एवंग हुश हुश पतलब चेतना जो मेरे लिए भला है और जो मेरे लिए मंद है मंद और भला दोनों को हम समझते हैं और उस दिशा से जब चलते हैं वही है चेतना निर्धारन करने की जो छमता कोन मेरे लिए भला है कोन मेरे लि नेकी चेट, काबिलियत हर इंसान के पास राता है, इसको लेकर हम लोग चलते हैं, यह है बेसिक्स, ऐसे करके हम लोग तब पकर्ष्प में आता है, किसको पकर्कर के हम चलो, जिनको हम जीवन का नारान बलता हूं, नारान उसी को कहते है, जो सर्व अवस्था में सब समय, सब जीव का मंगल चैटे हैं, वहली है मेरे नारान, ऐसे कोई बी नारान के भेश में कोई भी हो सकता है, भगवान सब जीव में समाहित रहते है, भगवान का रूप का बिकाश जब होता है, प्रकाश जब होता है, सब में थोड़ा-thोड़ा-thonट़ा करकर रहता है, हम इसको य जैसा मन्थन करने से मक्षन का उदय होता है, वैसा ही हम इदी कोशिश करेंगे हमारे भीतर में ही भगवान का भाव ना जागरुत होगा, तो बोलेगा कि हाँ ये भगवान का मुरत है, ये भगवान जैसा है, ठीक है, लेकिन हम भगवान जैसा होने के से भगवान से बहुत रहते हैं फासले बहुत रहता है जैसा की हम बोलता है बंगला में दिगंत जाते नहीं है यह हिंदी पेसे हरे horizon नहीं उसके सामने में और एक horizon खड़ा जाता है उसको पार करना परता है लेकिन हमारे आंख में आगे बर जाता है तो हमारे भीतर में भी कोई-कोई ऐसा इंसान होता है कि जो चाहता है कि हम आगे बरो आगे बरो, आगे बरो बढ़ने की कोई सिमा नहीं होता है ठाकुजी से पूछा गया ठाकुजी, यदि हम लोग सब जीसास बन जाए हम लोग सब मंगल की संतान बन जाए तो क्या आपको आना परेगा ठाकुजी बोल रहे हैं हमसके सब जीसास को ठीक करने के लिए ये जीसास को आना ही परेगा मतलब भगवान को भगवान का जरूरत सब समय सब समय सब इंसान के पास है लेकिन भगवान क्या है भगवान का बोट क्या है भगवान कहीं आस्मान में रहते हैं या पाताल में रहते हैं या कहां रहते हैं वो हमरे भीतर में रहते हैं हम उसको नीद में सुला देते हैं तो सो जाते वो नहीं जगते, यदि हम जागुरूद रखेंगे, वो जागुरूद रहेंगे, कोई बावाईदा नाम का कोई आदमी आएगा, उसको बोल देंगे, और वो बोल देगा, हाथ उठाके, ऐसा चमतकार, बावाईदा के पास भी नहीं है, सब चमतकार आप सब के पास है, लेक वें वें उसका भासा क्या है, वें वें से क्या पता चलेगा, मेरा भूग लगा है, मेरा कपरा गिला हुआ है, क्या बोला है, वो तो आवाज एक ही कर रहा था, वें वें, लेकिन मा को कैसे पता चलता है, कि उसको भूग लगा है, मा कैसे उसको दूद पिलाती है, और एक ह वेंवें आवाद से मा को कैसे पता चलता है कि वो कबरा गिला क्या है यदि एक इंसान मातरी रूप में आखे ये ऐसा कर सकता है तो भगवान मेरे लिए नहीं करेंगे हमको क्यों बोलना परेगा कि हमको क्या चाहिए इसका पुरन के लिए उनको क्यों उतावलना होना थे हम आपको चाहेंगे सिर्फ हम भगवान आपको चाहते हैं और किसी को नहीं यह मेरा बात है कि हम आप ही को चाहेंगे आपको यह दि चाहते रहें आपको यह दि चाहते रहें दिल और दिमाग से मेरा जो जो खाली परा हुआ है सब आप भरिये क्योंकि हम जानते हैं आपसे मांगने से आप नहीं भरिएगा क्योंकि वो तो स्वार्थ प्रार्थना हो गया मेरा बच्चा बीमार है काि हम महांगेंगे आप से रवा हम आपको मांगते रहेंगे की एक साल ऐसीं Oke होस्पीटल में दौरते गए और साल के अंध में चार बार हमको होस्पीटल दौरधूप करना पड़ा अपना पत्नी के लिए और बच्चे के लिए एक साल का भी बच्चा नहीं हुआ था, operation हुआ था, मेरा पत्नी का दो बार कान का operation हुआ हम दौर रहते, साल के आंग में हम खुद से पुछे, क्या मैं परेशन हुआ था कभी नहीं कभी नहीं, मैं कभी मांगा था ठाकूर आप से, कि मेरा पत्नी को ठीक कर दीजिए मेरा बच्चे को ठीक कर दीजिए सला दीजिए, हम कभी नहीं मांगा कभी नहीं मांगा, हम आपको चाहा आप ठीक किये, ठीक किये नहीं ठीक करते तो नहीं होता है हाल में, हम कलकते में थे, मेरे मित्र वो जंडुदा आये हैं मेरे साथ वो हमको वहाँ से फोन कि देवघर से कि मेरे जान पैशान का एक आदमी उनका एक लड़का था, यंग लड़का उसके साथ किसी का मन मिटाव हो गया बहुत जोड़ तो उसके बाद हैंडशेक भी कर लिया वोग हैंडशेक करने के बावजूब दिया उसका जो चिसे से मन मिटा हुआ था उनलोग का मन की दूशन खतम नहीं हुई, तो क्या किया जहर उसमें मिला के कोल्डिंग दे दिया, और जहर के असर से वो एकदम बेजान जैसा हो गया उनलोग का जो कॉलिग से अब था पकर के ले गया, होस्पिटलाइज कर दिया क्रिटिकल केर में भरती कर दिया कूमा में था उसका पिदाजी रो रहा था बेज़र तो मेरे मित्र को जब फोन किया कि बावाजदा को बोलना है कैसे जाएंगे, बावाजदा कोलकता में है तो उसका जो हॉस्पिटल था और हम जहां ठहरे थे कलकता में डेरा में वो नजदीक में ही था तो हमसे मेरे मित्र बोला कि उनसे थोड़ा सा बात कीजेगा, हम बला भेज़ दो तो जैसा भेज़ा तो हम खाने के लिए जा रहे थे दोपर का भोजन के लिए हम खाना खाके फिर निकलना था कोई काम से तो मैंने बोला कि देखिए आपका बेटा के बारे में डॉक्टर क्या बोला बोला कोई गारंटी नहीं है कुछ भी हो सकता है एक दों कुमा में है और जहर बहुत बुरी तरह फैल गया है बोला आप पिताजी हैं आपको क्या लग रहा है बोला बहुत उमीद कम लग रहा है उमीद नहीं है बोला उमीद सब खतम हो गया था आप ठाकुर जी से बोले जो आप दीजेगा वही होगा आप इसका मृत्तु चाहिए तो मृत्तु दीजे जान देना है तो जान दीजे हम आपसे नहीं मांगेंगे इसके जान के पीसे में इसके जान भूग दिजेए यह नहीं मांगे और दील से बोलीए ठाकुर जी को कि हम आपको चाहते है आपका जो इच्छा है वही हम मैं मुझे मंजूर है मुझे कबूल है शाम को वो फोन करके बोल रहा है कि मा उठ गया बच्चा खरा होके बोलता कि मा मुझे भूग लगा है कुछ खाने दो कुमा में था वो उठ के खरा प्रार्थना ऐसा ही किया जा सकता है हम आपसे कुछ नहीं मांगने है ठाकुजी आपको ही मांगना है हम आपको ही चाहेंगे और आपको चाहेंगे और जो कुछ करना है यदि मेरे लिए यही मंगल है तो यही सही मेरे अभी पेट दूख रहा है यदि मेरा मंगल है तो यही सही मैं क्यूं बोलने जाओं आप तो मेरा नोकर नहीं है मैं आपका सेवक हूँ आपका कोई काम अधूरा है तो मुझे करना है आपको क्या मैसूस होता है ठाकुर जी के बारे में वही आपका ठाकुर होता है यही आप सोचिए यदि हमके साथ किसी का मन मिटाव होता है तो मन मिटाव क्यूं हुआ मैं मेरे जैसे बैभार किया इसलिए मन मत्या हुआ मेरे साथ किसी का दुस्मन ही मोल गया क्यूं हुआ मैं मेरे जैसे बैभार किया लेकिन उस बैभार पाने के बाद ठाकँ जी क्या भय भाहर देते उनको? यह सोचना जरूइए और यह सोच किछिए और वैसा आप प्रकाश किछिए. मेरे साथ यदि ऐसा होने से हम कोई गाली दिया हम उल्टे गाली दिया. लेगिन ठाकँ जी को गाली देता तो ठाकँ जी को तो एस जगा? यह पहले सोचे क्या उनको कोई नहीं दिया गाली जिदेगी में बहुत आदमी दिया खराम नहीं बुला बहुत आदमी बुला ऐसा हर इंसान के साथ जैसा जैसा होता है वो ऐसा वैसा उनके साथ भी हुआ लेकिन वो हार नहीं माने वो हार नहीं मने पराजित नहीं हुए एक थे वो और पूरा धर्ती एक तरफ पूरा धर्ती एक तरफ और वो अकेले और अकेले रहके जो विश्वास का दोर पकरके रखे थे उस दोर में आज हम एतने सारे हैं इस नगर में हर नगर में हर जगा में लेकिन विश्वास का गहराई उसी से मापा जाता है इसा हम बोलता है सत्त बोलो अरे सत्त क्या है सत्त के विशे में हमका क्या ग्यान है हम यदि बोलेंगे मेरा कपरा काला नहीं है ये सत्त हुआ ना मेरा काला कपरा है सफद है मैं बोला ये लाल भी नहीं है ये भी सत्व हुआ और मैं बोला ये सफेद है ये भी सत्व हुआ तो तीनों तो सत्व बोले तो कुन सत्व को पकड़ेंगे इस सत्व के ग्यान के लिए ही गुरू को पकड़ना चाहिए और ये गुरू ग्यान हमको एक से दूसरा दूसरा से त तिस सा, तिस से पायदान से, चोथे पायदान करके आगे की और उपर तक ले चाहिए. हम जिस इंसान में थे, उस इंसान से बहतर इंसान में परकट हो सकता है. क्योंकि विज्ञान बोलता है, संघात के बिना बिबर्तन नहीं होता है, evolution. पहले हमारा पूछ था, संघात आया, परिवेश से, समाच से, परिवेश समाच से होके हम आज इंसान हो, हो sapiens में बदलाव में आये. और जो मैं हूँ, वैसा ही रहूँगा जिंदगी पर, इसमें बदलाव नहीं आगा. जब तक नहीं, आउटरली कोई force डाला जाएगा. ये भी Newton का एक, विज्ञान का एक निय होगा, जो जैसे हैं, वैसा ही रह जाएगा. मेरे परिशानी है, परिशानी में ही रह जाएगा. मैं खुशाली हूँ, खुशाली में रह जाएगा. मेरे पास पैसा है, लेकिन असान्ती है, वैसा ही रह जाएगा. जब तक ना बल प्रयोग होगा उसमें. बल प्रयोग क्या गुरुबल गुरुबल का प्रयोक कीजिए जिन्देगी में हड में बदलावाएगा सब चीज में बदलावाएगा और हम जो बोले बिश्वास बिश्वास पुरुशी में हो सकता है जब आप बोलिएगा ठीक है बोलते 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 एक दिन ऐसा होगा बिश्वास हो जाएगा बिश्वास आप कायम किजिए आप जो भी बोलेगा ऐसा ही होगा मेरे साथ आये है अनिल धोसिया नम का एक लरका वो कलकाता में रहता है देवगर में जाने वाला था एक दल तो उनका बच्चे होने का था बच्चे का delivery का date आगे बढ़ गया कम से कम 10-15 दिन over हो गया, delivery भी नहीं हो रहा है पानी भी नहीं तूट रहा है उसका pain भी नहीं हो रहा है उसका औरत का, औरत रहता था आसान सोल देवगर से दो घंडे की दूरी में तो वो लोग कलकाता से जो जाने वाले थे तो जो इंसान को भेजना था देवगर तो वो बोले नहीं जाएंगे हम मेरा पत्नी का डेलिवरी है क्राइसिस में है हमको वहां जाना है तो यह अनिल बाबु ने उसको थपर मारके बोला जाएंगे आपका बेटा हो जाएगा चलिए उसका बिशपास था देवगर जाओगे ठाकुर बारी जाओगे सब तुम्हारा मंगल होगा उसका बिशपास से वह धाकिला पहुँचा हुँआ देवगर देवगर पहुचा काम निपट लिया शाम को फोन कर रहा तब टेलीफोन बूद का जमाना था टेलीफोन बूद से सहसुझाल में फोन किया अरे तुमको तो खोज रहते हैं घर से बहुत देशा तो तुम्हारा एक बच्चा किसी एक कि में थाको जी कार डिक्षित ह неё मोת सादू किम बहुत सार्रीजे आदमियें नहीं बोलते हैं चुप मोन रहते हैं कि बोलने से शर्म नहीं फोब मेरे गुरु है यह बोलने से शर्मीन daha में एक परसुेश करते है यह वो चाहते हैं इसलिए जाजन करते है ठीक है मेरे में कमी है इसलिए हम नहीं बोलते है अरे दिया तले अंधेरा नहीं रहता है दिया तले तो अंधेरा ही रहता है मेरा अंधेरा है वो वा आग का तो अंधेरा नहीं है दिया देखें हैं न सब कोई दिया जो पकर के बहुत सारे कमियारा सकते हैं लेकिन वह तो सच हैं उससे प्रेम करके मेरा कुछ बारी है तो possa कुछ बदलाओ कर बोलिए अरोसमें बोलिए और उसमे बोलिए रिस्तेदेन के में ठाकी जी का पगर कर के ऐसा बैंत में हूं आप भी कोशिश की जाब भी चलिए यह जाजन जाजन यदि करते रहेंगे तो बिपलब आएगा वो प्लावन आएगा वो लहर आएगा उस तभी समाज में बदलावाएगा हम जब हम बच्पन में क्रिकेट खेलते थे तो फिल्लिंग के समय में भागते थे मेरे दोस्त लोग गो तो देखें कि बैटिंग भी हमको सिखाना पर है बॉलिंग भी सिखाना पर है फिल्लिंग भी सिखाना पर है और उलोग के साथ जब फिल्लिंग कर देते सबसे कठीन जगा में जाहन सबसे ज़्यादा बॉल जाता है क्योंकि हम पर एक टो बोज आ गया दाइत तो आगया य प्रदर्शित नहीं करना चाहते हैं मेरे कम्या तो मियां को कम्या को जब हम प्रदर्शन नहीं करेंगे तो वो ढखते धाएगा आहिस्ता हो मिल मेरे शरीट से ही हिस्से से वश निकल पर हम और बेटर इंसान में बदल जाएंगे कोई बावाईदार नाम का कोई जादू नहीं है ना कोई आस्मान में कोई ठाकुजी रहते हैं जब तक ना हम उसको पकर रहेंगे तो कोई ऐसा नहीं आएगा ठीक है? केरी पेकर का नाम सुने है कोई-कोई जो एक दिबसिय क्रिकेट में बदलाव ले आये थे बहुत अमीर आदमी थे आठ मिनट के लिए उसका मौत जैसा हो गया जब मौत के चंगुल से वो आठ मिनट तक उसका कोई जान नहीं था बोटी में जब निकल के आये संगवादीक सब थे निउजवाले सब थे तो बोले कि बहुत आनद की बात है कि वहाँ कोई नरक नहीं देखा और एक दुख की बात है वहाँ स्वर्ग भी नहीं देखा स्वर्ग रहता है मेरे कर्म में मैं कर्म करूँ ठीक तो मेरे स्वर्ग यहीं है कोई आस्मान में कोई इश्वर बैठा नहीं रहेगा आस्मान में कोई इश्वर नहीं आएंगे हमको उद्धार करने वो मार्ग दर्शन करवा देंगे ये चलो ये मार्ग एक इंसान जब आया था धर्ती में तो भगवान बोला तुम जा रहे हो हम तुमको बहन करेंगे तुमको बोज तुम्हारा बोज हम हम अपने कंधे में ले लेंगे तो रेगीस्तान में पद भटक गया पद भटकने के बाद वो घुमता गया घुमता गया घुमते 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 जगह पहुचा जहाँ पानी था खजूर का गाज था फल उल खाया पानी भी पिया, बल आया तो भगवान से जगर रहा है भगवान आपने तो हमको भेज दिया और रेगिस्तान में अकेले यह इसे भटकने के लिए भेज दिया था वहाँ तो रेट में खाली एक ही कदम का निशाना देखे एक ही जोरा का कदम का निशान देखे आप कहां थे, हमको बहन आप बोलें हमको उठाके ले चलेंगे सब समय मुर्क, वो तो मेरा ही कदम का निशान था मैं ही तो तुझको उस वक्त अपने साथ उठा के ले चल रहा था भगवान नहीं रहेंगे तो हम नहीं रहेंगे, भगवान है इसलिए हम है लेकिन वो उपर में बैठके हमको मदद नहीं करेंगे, मदद हमको करना पड़ेगा, इश्वार का मा, ठाकुर जी का नाम जानते हैं, ठाकुर जी का माता मौन महीनी देभी ठाकुर जी अपने मा को बहुत प्रेम करते थे बहुत बेहत प्रेम करते थे ठाकुर जी अपने मा को बोले कि मा, हम कलकाता जा रहे हैं तुम मत जाना जब ही जाते थे बाहर तो मां को ले जाते थे, उस ब Dienstle बोले कि नहीं जाना है तुघको नहीं जाना है और मां कुझ दिन रहने के बाद बेटे के गम में चली गई कलकता अज जैसे कलकता गई ठाकुट जी एकदम रोना शुरू कर दिये तू क्यों आई, तू क्यों आई, तुझको तो आना नहीं था, तुझको तो हम आने मना किये थे, अब हम क्या करें, अब हम क्या करें, बहुत प्रलाप कर रहे थे, दुखित हो गये, मा का दो ती निन में ही बीमार हो गया, और उस बीमारी के क्रम से पाब न पहुचे, उनका देहांद भी हो गया भगवान भी आपने माँ को रक्षा नहीं कर पाए यदि उनका अनुशरन ना करे तो कोई रक्षा नहीं करने वाले हैं उनका पत उनका रा वो कबूल कीजिए सब हम लोग कबूल किया हैं जो लोग कबूल किया हैं उस रा में चलते रहिए आस पास में बोलिए सब को जाजन कीजिए ठाकुजी की बात को महसूस कीजिए खुद तब आके आप लोग सब मंगल में पहुंचे पाईएगा कोई उपर से कोई आएगा फरिस्ता आके हमको मंगल दे देगा एक पानी दे देगा अभी आया कलम लेके आया था कि छू देंगे कलम में क्या जादू है मेरे हाथ में कोई जादू नहीं है मैं एक साधरन सा इंसान हूँ सच मुच हमें ही विश्वास करते हैं मैं एक साधरन इंसान हूँ और साधरन इंसान ही हूँ मैं एक इंसान मात्र हूँ कोई देवता भगवान ऐसा कुछ नहीं एक मात्र हम समझते हैं कि मेरा विश्वास में फर्क है मैं विश्वास करता हूँ हाँ आप मेरे साथ हो सबसमय हो ऐसा करके हम चलते हैं आप कभी रूपते नहीं है आप हो, इसलिए सब हो, सब सर्च है मेरे लिए, समझ गए, आप से मेरा, कोई यदि फर्क है तो विश्वास का फर्क हो सकता है, और कुछ नहीं, विश्वास आप जगाए, आप जो बोल लिएगा, वही बात फलेगा, जो आप चाहेंगे, आप आप देखिए, हम एक बात बो बोल देता तो होता है, उस बाबाजी के पास वो बिश्वास है, यहां यहां हो सकता है, यह बिश्वास के साथ वो बोलते हैं, बोलकर ही होता है, यह जादू हम सब कोई दिखा सकते हैं, सब कोई दिखा सकते हैं, यह कोई धर्ती के बाहर वाला कोई कदम नहीं है, यह यहा भारा होके यहां ले आईए उसका गरम लग रहा है शायद तो ऐसा ही बात होता है आप लोग विश्वास किजिए आपके पास आदमी पहुचेगा सब कोई पहुचेगा लेकिन इसमें भी एक संगसे है क्या संगसे है देखिए एक लोमरी एक टीले के उपर ख़रा था दिन ढल रहे थे तो उसका साया बहुत लंबा सा दिख रहा था तो लोमरी अपना साया देखके सोचा अरे मेरा साया इतना बड़ा है तो मैं कितना बड़ा हो जाएंगा यह सोचके उसने क्या किया लोमरी ने हम ताकतवर हैं इतना बड़ा साया है तो एक शेड जा रहा था उसके साथ जगरा मोड लिया शेड ने बहुत देर तक साहा तो दो थबरा मारा तो लोमरी वहां खतम हो गया तो हम लोग जब ठाकुजी को लेके चलेंगे ऐसा हो सकता है कि हमारा शाया भी बहुत भरावत दिखना शुरू करते हैं लेकिन मैं हूं लेकिन वही सारे तीन हाथ वाले आदमी ठीक है भुल भ्रहमित मत हुए कभी भी नहीं हमको भगवान बनाने वाला बहुत आदम एक पास आविदन भेज हैं आविदन यह है की कि आप लोग पहुत सारे दिख्षा दिजिदे लिए दादादा लोग माँ लोग जो लोग है रितिक लोग जो लोग रितिक नहीं आज दिख्षा ले रहे हैं वो भी जचन कीजे ठाकुजी के बात को फैला यह समाज में और बाबा को खबर दीजे कि हाँ, ऐसा हुआ है, ठीक है, असंभव सोचिएगा, तो कभी नहीं होगा, एक ननी का घरा था, दो ननी का घरा था, धक्कन नहीं था, भूल गया था, अब दो चुहा उस पर कुद गया, बहुत ननी था, उसको पी लिया, और फुल भी गया, अब फुलने के बाद, निकलने के जब क्रम आये, तो वो उट रहा था और गीर रहा था, उट नहीं पा रह तो एक ने सोचा, मैं जो पी लिया हूँ, अमरित लेकर ही यहीं से गुजरता हूँ, वहीं ढूब गया, मर गया, और दूसरा सोचा, मैं कोशिस तो करूँ, उट रहा था और गिर रहा था, उट रहा था और गिर रहा था, उट रहा था, गिर रहा था, राध भर उटता गया, गिरता गया और उस उटने गिरने के क्रम में नानी में मन्थन होना शुरू कर दिया और नानी मक्षन में बदल गया सुबह हुई तो मक्षन थोड़ा सा हाड हुआ था उसमें चरके वो निकल गया हम लोग से संभब नहीं है बोलके हाथ उठा लेंगे तो है दूसरा वाला चुहा जैसा हम कोशिश कर सकते हैं उस नानी को मक्षन बनाके फिर उस पर चरके निकल जाए उपाय है समाजी कोशिश कीज़े जरूर होगा और एक बात बोलते हैं एक अंधा था आचारदेव की घटना बोलते हैं एक अंधे का घटना उसका संक्सार में कोई नहीं था बस अपना पत्नी था वो थे और दो बेटी थी जिसको साधी देना था पैसा नहीं था खाने दाने पानी का भी पैसा नहीं था घर के पीछवारे में उसका पकवानी करने का एक बंदवस था वहाँ उसका पत्नी एक दिन जो भी मिला था उसको पका रही थी पकाने के क्रम में ऐसा हुआ तो घर से कोई आवाज आ रहा है उसके पती के साथ कोई बात कर रहा था तो पती के साथ जो बात कर रहा था पती अधा था तो देखा खिरकी से कि बहुत सुंदर एक मनुष्य खरा है और पती को क्या-क्या सब बोल रहे है तो वहीं से एक कपरा का था बोला कि आप बैठिये इस पर बोले खिरकी से हाथ ऐसे घुचाया तो आदमी गायव हो गया तो पती से पूजा कि क्या वो आदमी कौन था और क्या मालूम नहीं मालूम लेकिन वो आदमी हमको बोला कि तुम काम सुरू कर जो वो क्या करता था गगरा बनाता था और डिजाइन वाला गगरा होता था हम लोग कांसा बोलता है बंगला में तो शायद आप लोग भी कांसा ही बोलते हैं, तो कहांके गगरा बनाता था डिजाइन वाला, तो वही बनाना शुरू करए जा अंधा था, लेकिन कम जांता था, उसी goat बनाते में, बहुत बिख्री हो गया, दोनों का भी साधी तेयर हो गया, दोनों बेटी का भी साधी हो गया, अब ठागुर जी के दया से इतनी सब प्राप्ति भात तो चलो गुरु स्थान में चलते हैं, गुरु परनाम करके आते हैं, तो ठागुर बारी में गया, ठागुर बारी में परनाम किया, नाट मंदप के पास आ न हुआ था, कोई मेरे घर में आये थे ऐसा ऐसा बोला, तो मेरा पत्ती उसका चेहरा देखे थे, वही बेठे हुए हैं, ऐसा बोला कि आचारदेव शायद उनके घर में गहे थे, गहे थे कि नहीं मालूम नहीं, लेकिन उनको तो ऐसास हुआ कि हाँ वो गये थे दया हुआ कि नहीं मालूम नहीं, लेकिन वो तो कर्म में संग्जुक्त कर दिये उनलों को, कि उनलों को बेटी का साधी हो गया, उनलों खुद अपने जीवन को आगे बराद पहे दया ऐसे नहीं आएंगे दया कर्म के माधम से उत्थान होता है, जैसे सलाई में आग नहीं रहती है सलाई में आग रहती है, नहीं रहती है आग को घसिये, तो उसमें दया का उत्थान होता है, जिंदेगी में दया का उत्थान कीजिए एहसास कीजिए ठाकुर जी को सब महसूस किजए आज हम हैं, कल आप लोग रहिएगा इधर इस बात को ये दि थोड़ा सा भी आपका जहन में आपका मन में कुछ असर होगा आप लोग कोशिश किजएगा तो समझेंगे ये बात बोलना मेरा सार्थक हुआ जय गुरू